नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री Hemant की गिरफ्तारी संभव, ईडी ने पूछताछ के लिए भेजा समन। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने पूछताछ के लिए समन जारी किया है। गुरुवार को सुबह ग्यारह बजे उन्हें प्रवर्तन निदेशालय Ranchi के कार्यालय में हाजिर होना होगा। उन्हें अब प्रवर्तन निदेशालय के सवालों का जवाब देना होगा। यह पूछताछ कई घंटों और कई दिनों की भी हो सकती है। यह मामला अवैध खनन और मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित है। लंबे समय से यह कयास लगाया जा रहा था कि देर सवेर पर एक हजार करोड़ के इस अवैध खनन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी बुरी तरह फंस सकते हैं। अंततः वही हुआ, हेमंत सोरेन की भी बारी आ ही गई। यह कहानी Jharkhand की भ्रष्ट आईएएस पूजा सिंघल और उसके सीए सुमन कुमार की गिरफ्तारी से शुरू हुई थी। इस कहानी का अंतिम छोर हेमंत सोरेन को ही माना जा रहा था। अब कहानी अंतिम पड़ाव पर पहुंच गई है। बता दें, पूछताछ के बाद हेमंत सोरेन का क्या होगा? क्या ईडी उन्हें भी अन्य आरोपितों की तरह गिरफ्तार करेगी? सबसे बड़ा सवाल राजनीतिक गलियारों में गूंज रहा है। मालूम हो कि इस अवैध खनन के मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने अब तक जितनी भी बड़े दिग्गजों से पूछताछ की है, उनकी गिरफ्तारी हो चुकी है। मुख्यमंत्री आवास में हेमंत सोरेन ने बुलाई आपात बैठक। प्रवर्तन निदेशालय के समन के बाद Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की नींद उड़ गई है। अवैध खनन मामले में अब उनसे पूछताछ होने वाली है। इसे देखते हुए मुख्यमंत्री ने अपने सारे कार्यक्रम रद्द कर बुधवार को सभी विधायकों की बैठक बुलाई है। यह बैठक शाम में मुख्यमंत्री आवास में होगी। इसमें कांग्रेस, झामुमो और राजद के विधायक मौजूद रहेंगे। सभी पार्टियों ने अपने अपने विधायकों को तत्काल पार्टी मुख्यालय में पहुंचने का निर्देश दिया है। बता दें, सत्तारूढ़ गठबंधन का हिस्सा रही कांग्रेस पार्टी संकट की इस घड़ी में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का साथ निभाने की पूरी तैयारी में है। पार्टी ने अपने तमाम विधायकों को देर शाम तक Ranchi आने का निर्देश दिया है और माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री आवास में बैठक कर आगे की रणनीति तय की जाएगी। सभी विधायकों को स्पष्ट रूप से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ खड़े रहने का निर्देश दिया गया है। इसके पूर्व भी जब जब सरकार पर संकट आई है, कांग्रेस ने झामुमो का पूरा साथ दिया है। ईडी द्वारा समन किए जाने के बाद बाबूलाल का cm Hemant पर तंज। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी द्वारा समन जारी कर पूछताछ के लिए बुलाने की खबर पर बाबूलाल मरांडी ने तंज कसा है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को अगर ईडी ने बुलाया तो वह यूं ही नहीं है। आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर पूर्व मुख्यमंत्री ने सिलसिलेवार ट्विटर के जरिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की आलोचना की है। बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री पर निशाना साधते हुए कहा है कि उन्होंने पैसे और दौलत की हवस में राज्य को गुंडे मवालियों को सौंप दिया और खुद संपत्ति बनाने में लगे रहे। Hemant जी शायद यह भूल गए हैं कि जनादेश का मतलब लूट का लाइसेंस नहीं है और वोट से लूट के पाप को कवर नहीं किया जा सकता। आपने लूटा है तो सजा भी भुगतने के लिए तैयार रहिए। देश का कानून अपना काम कर रहा है, आप बेकसूर होंगे तो बेदाग निकल जाएंगे।
ईडी का समन के बाद साहेबगंज आएंगे मुख्यमंत्री, पर कल का कार्यक्रम रद्द। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बुधवार को साहेबगंज आ रहे हैं। वह दोपहर साढ़े बारह बजे हेलीकॉप्टर से साहेबगंज पहुंचेंगे। यहां पुलिस लाइन मैदान में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होंगे। अढ़ाई घंटा यहां रहेंगे। इस दौरान 104 करोड़ इक्यासी लाख की योजनाओं का शिलान्यास व उद्घाटन करेंगे। बताया जा रहा है कि इसके बाद आज ही शाम मुख्यमंत्री वापस Ranchi लौट जाएंगे। गौरतलब है कि एक नवंबर से आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का दूसरा चरण शुरू हुआ है। Jharkhand में फसल राहत योजना का हाल बेहाल, डेढ़ लाख का हुआ सत्यापन। राज्य सरकार ने खरीफ में सूखे की स्थिति को देखते हुए किसानों को राहत देने का निर्णय लिया है। सरकार ने दो सौ छप्पन प्रखंडों को सूखाग्रस्त घोषित किया है। यहाँ के प्रभावित किसानों को अग्रिम के रूप में पैंतीस सौ रुपये दिए जाएंगे। बता दें यह राशि किसानों को कैसे मिलेगी, इस पर कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोड्यूसर बना रहा है। इससे पूर्व कृषि विभाग ने फसल राहत योजना के तहत किसानों का निबंधन कराया है। जिन किसानों का खरीफ मौसम में फसल को नुकसान हुआ है उनको आवेदन करना था, इसलिए सहकारिता विभाग ने पोर्टल के माध्यम से आवेदन मांगा था। जिनकी खेती प्रभावित हुई है उनको आवेदन करना था। इसके लिए पूरे राज्य में करीब सत्रह लाख किसानों ने आवेदन फॉर्म दिया था, लेकिन इसमें मात्र डेढ़ लाख किसानों के आवेदन का ही सत्यापन हो पाया है। Ranchi सदर अस्पताल में गर्भवतियों को घंटों करना होता है इंतजार। सदर अस्पताल के स्त्री एवं प्रसूति विभाग के ओपीडी में महिला मरीजों को तादाद लगातार बढ़ रही है, लेकिन डॉक्टर और जांच के साथ उस हिसाब से व्यवस्था नहीं है। नतीजतन महिलाओं को डॉक्टरों को दिखाने में लंबा इंतजार करना पड़ता है। गायनी वार्ड में तीनों शिफ्ट मिलाकर बारह महिला डॉक्टर के ऊपर मरीजों का इलाज करने की जिम्मेवारी है। इधर अस्पताल में डॉक्टरों को जल्दी दिखाने की आपाधापी में आए दिन शोर शराबा भी होता रहता है। रजिस्ट्रेशन काउंटर से लेकर ओपीडी में परामर्श लेने व पैथोलॉजी जांच के लिए गर्भवती महिलाओं को दो से तीन घंटे का इंतजार करना पड़ता है। कई बार ज़्यादा समय लगने पर बीमार महिलाएं फर्श पर बैठकर अपनी बारी का इंतजार करती दिखती है। Jharkhand सरकार को नहीं मिला एफसीआई का बकाया चार सौ अंठानवे करोड़ रुपया। धान अधिप्राप्ति मद का भारतीय खाद्य निगम पर Jharkhand सरकार का बकाया बढ़कर लगभग चार सौ अंठानवे करोड़ रुपया पहुंच गया है। इसको लेकर सरकार की ओर से कई बार पत्र लिखा गया, लेकिन अब तक कुल बकाया राशि का भुगतान नहीं किया गया है। इधर सरकार खरीफ विपणन मौसम 2022-23 में किसानों से धान खरीद की तैयारी में जुट गई है। किसानों को धान क्रय की राशि ससमय भुगतान के लिए सरकार बैंक से एक हजार करोड़ रुपए का कर्ज लेने की तैयारी कर रही है। बता दें एफसीआई पर वित्तीय वर्ष 2015-16 से बकाया राशि दस पॉइंट एक नौ करोड़ से बढ़कर अब तीन सौ उन्नीस पॉइंट जीरो तीन करोड़ पहुंच गई है। इसके अलावा धान अधिप्राप्ति केंद्रों का मशीन, सीएमआर के परिवहन, प्रशासनिक शुल्क, ब्याज मद में भी एफसीआई पर राज्य सरकार का लगभग एक सौ उनासी करोड़ रुपए बकाया है।
Jharkhand में स्कूल व विद्यार्थी बढ़े, लेकिन शिक्षकों की कमी बरकरार। Jharkhand गठन के बाद राज्य के स्कूल और विद्यार्थियों की संख्या लगातार बढ़ती गई है। न सिर्फ स्कूल और विद्यार्थियों की संख्या बढ़ी, बल्कि दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट में भी जबरदस्त सुधार हुआ है। राज्य में कभी मैट्रिक का रिजल्ट सत्तर फीसदी हुआ करता था, पिछले दो वर्षों से रिजल्ट पंचानवे फीसदी हो रहा है। रिजल्ट के साथ साथ प्रथम श्रेणी से पास करने वाले विद्यार्थियों की संख्या में भी बढ़ोतरी हुई है। वर्ष 2022 की मैट्रिक परीक्षा के रिजल्ट को ही देखा जाए तो परीक्षा में सफल तीन लाख तिहत्तर हजार आठ सौ बानवे परीक्षार्थियों में से दो लाख पच्चीस हजार आठ सौ चौवन विद्यार्थी प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुए हैं। Jharkhand में पाँच साल में जब्त तीन पॉइंट तीन दो लाख लीटर शराब रखने की जगह नहीं। राज्य में हर वर्ष औसतन पचास हजार लीटर से अधिक अवैध विदेशी शराब और बियर जब्त की जाती है। इस जब्त शराब को रखने के लिए उत्पाद विभाग के पास कहीं स्टोर या गोदाम नहीं है। राजधानी समेत राज्य के सभी जिलों में सहायक उत्पाद आयुक्त के कार्यालय में बने स्टोर या गोदाम में ही जब्त शराब रखी जाती है। बता दें, पिछले पाँच वर्षों के दौरान विभाग ने तीन लाख तैंतीस हज़ार एक सौ अंठानवे लीटर विदेशी शराब और बियर जब्त की है। इसमें से दो लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ छिहत्तर लीटर विदेशी शराब और एक लाख सत्रह हज़ार तीन सौ इकतीस लीटर बियर है। इतना शराब को सात सौ पचास एम एल की बोतल में रखने के लिए चार पॉइंट चार चार लाख बोतल से अधिक की जरूरत पड़ेगी। जेपीएससी को नौकरी के लिए नहीं मिल रहे आवेदन, एक सौ बासठ पदों के लिए मात्र 22 आवेदन मिले। Jharkhand के विश्वविद्यालयों में एसोसिएट प्रोफेसर एक सौ बासठ पदों पर नियुक्ति होनी है, लेकिन जेपीएससी को मिले आवेदन में केवल 22 लोगों ही इसके योग्य पाए गए। अब जेपीएससी ने उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग सहित विश्वविद्यालयों को छह वर्ष बाद प्रस्ताव वापस कर दिया है। साथ ही विभाग व विश्वविद्यालय से नई रिक्ति तथा यूजीसी के नियमानुसार नए प्रावधानों के साथ प्रस्ताव भेजने का आग्रह किया गया है, ताकि एसोसिएट प्रोफेसर की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जा सके। सीएम को ईडी ने भेजा समन, जेएमएम ने कहा बदले की राजनीति। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने अवैध खनन मामले में पूछताछ के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन जारी किया है। ईडी ने उन्हें तीन नवंबर को दिन के करीब साढ़े ग्यारह बजे Ranchi स्थित ईडी के कार्यालय में पूछताछ के लिए हाजिर होने को कहा। मुख्यमंत्री को समन भेजने के साथ ही ईडी ने पुलिस महानिदेशक को इस सिलसिले में एक पत्र लिखा है। इसमें तीन नवंबर को सुरक्षा का विशेष प्रबंधन करने का भी अनुरोध किया गया। बता दें, मुख्यमंत्री को पूछताछ के लिए समन जारी करने का मुख्य कारण उनके विशेष प्रतिनिधि पंकज मिश्रा द्वारा अवैध खनन में शामिल होने और बयालीस करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति अर्जित करने के अलावा अन्य कई मामले हैं। ईडी ने पंकज मिश्रा के रिम्स में भर्ती रहने के दौरान भी फोन पर अधिकारियों से बात करने और मुख्यमंत्री के नाम पर उन्हें डराने का मामला भी पकड़ा था।
Hemant को हिलाने वाले तीन कांग्रेसी विधायक लौटेंगे घर। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार को गिराने की साजिश रचने में कोलकाता में नकदी के साथ पकड़े गए कांग्रेस के तीन विधायकों डॉक्टर इरफान अंसारी, नमन बिक्सल कोगाड़ी और राजेश कच्छप के इस माह छूटने की संभावना प्रबल होती दिख रही है। कोलकाता हाई कोर्ट के निर्देश पर तीनों विधायकों को तीन महीने के लिए कोलकाता में ही रहने की शर्त के आधार पर जमानत दी गई थी। अब तीन महीने का कार्यकाल इसी महीने समाप्त हो रहा है। सूत्रों ने बताया कि तीनों विधायकों को Jharkhand आने के लिए भी कोर्ट के आदेश की दरकार होगी और इसके लिए 8 नवंबर को वे कोर्ट में अपील कर सकते हैं। सुनवाई के बाद तीनों को Jharkhand आने की अनुमति मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। धन्यवाद। हमें आप बताएं कि कल के ed jaanch में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जाएंगे या नहीं, और यदि नहीं जाएंगे तो क्या हो सकता है, हमें आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.